नमस्का दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक प्रॉब्लम के उपर जैसे कि दोस्तों आप सभी को मालूम है जो HP है, Dell हो गया या फिर जितने भी कंपनी है, लेप्टोस बगरा मैनुफेक्चर करते हैं या फिर जो प्री बिल्ड जो डेक्स्टॉप बेशते हैं मतलब ब्रैंडे डेक्स्टॉप जिसको हम कहते हैं इन सभी जो प्रोडक्स है, सभी के अंदर हमें एक प्रॉब्लम देखने को मिलता है क्योंकि सभी के अंदर 11th generation या फिर 12th generation, 13th generation कह लीजिए प्रोसेसर आ रहे हैं तो इन सभी प्रोसेसर के अंदर दिक्कत ये है कि फॉर्मेट जब आप करने जाओंगे PC को फॉर्मेट ही नहीं होगा, क्योंकि फॉर्मेट के लिए आपको जो ड्राइवस बगरा है, शो करता है उस पैनल पर कोई ड्राइवस शो ही नहीं करता है, क्योंकि जो ड्राइवर है, सपोर्ट नहीं करता है इसके लिए आपको एक अलग सा ड्राइवर चाहिए तो मैंने यह जो driver है नीचे description में link दे दिया है आप वह आपे जाके yes driver को download कर सकते हो सबसे पहले दोस्तो driver जो है उसको कैसे install किया जाता है PC के अंदर क्यों यह problem आ रहा है सभी के बारे में आज हम खुल के बात करने वाले हैं सबसे पहले दोस्तों जो problem है उसके बारे में बात करते हैं problem दोस्तों जो है अभी हर एक जो PC है यही दोस्तों problem आएगा क्योंकि 11th generation 12th generation 13th generation के अंदर Intel ने अलग एक जो driver प्रोवाइड किया है जो कि यह दोस्तों rapid storage technology अभी इसके बारे में अलग वीडियो में बात करेंगी यह rapid storage जो technology होता क्या है अभी दोस्तों हम solution की बात करेंगे solution में मैंने दोस्तों मेरे shop में एक PC आया था जो कि दोस्तों 11th generation का HP का एक PC था i5 के उपर तो उस laptop में जब मैं format करने जा रहा था तो वहाँ पर कोई भी drive शो नहीं कर रहा था लेकिन laptop on हो रहा था बंदा जो है वह password भूल गया था तो उसको जो है नया software डालना था format करके तो यह जो problem अभी मेरे को face करना पड़ा तो मैंने इसके रिकड़ें बहुत रिसर्च किया दो तीन गंटे लग गया रिसर्च करनते हुए ही और मेरे को एक file मिला जिस file के अंदर इसका driver चुपा हुआ था तो आईए मैं आपको दिखाता हूँ वो जो driver है उसको आप आपके PC के अंदर क्यासी इंस्टॉल कर सकते हो जैसे कि दोस्तों आप देख सेक्टों स्क्रीन को पर कोई भी drive शो नहीं कर रहा है इस laptop के अंदर तो मैंने क्या किया यह जो pen drive है इस pen drive को मैंने अपने कंप्यूटर के अंदर लगा उसके बाद मैंने इस pen drive के अंदर एक फोल्डर क्रेट किया और उसमें यह जो driver को मैंने इस pen drive के अंदर कॉपी कर दिया इस ड्राइबर का लिंक मैं आपको दोस्तों नीचे description में दे दूंगा आप नीचे जाक्के जो description से जो फाइल है उसको ड्राइवर से उनको डाउनलोड कर सकते हो तो अभी मैं क्या करूंगा यह जो pen drive को मैं फिर से अपने इसे laptop के अंदर लगाऊंगा उसके बाद इसको एक बाद रिस्टाट करना पड़ेगा रिस्टाट करके मैं फिर से यह जो laptop के अंदर बूट मेनु में जाना पड़ेगा बूट मेनु के अंदर जाने के बाद मुझे फिर से जो है pen drive से ही boot select करना है तो यह तो hp का laptop है इसका जो boot की है वो f9 पर आता है तो मैं आप f9 कुछ बार प्रेस कर लेता हूँ और यहापर जैसे के आप देख सकते हो जो सैंडिस का पेंड़ाई वह आ चुका है अभी मैं सैंडिस का पेंड़ाई यहापर सिलेट कर लेता हूँ यहापर दोस्तों कुछ देर लोड होने के बाद हमारा जो यहापर मिल जाएगा तो आपको क्लिक करना अबंटर ऊसे फोल्डर के अंदर जाना है फुल्डर के अनदर जानने के बाद आपको ड्राइवर फोल्डर उसको एकसेस करना है फिर दोस्तों आपको सबसे जो नीचे व्यूण D करके एक folder उसको select करके OK में click कर देना है तब दोस्तों आप देखोगे कि दो driver आपके सामने show होगा दोस्तों सबसे पहला जो driver है RSTVMD controller 9A08 करके इसको select करके बस आपको next click कर देना है अभी दोस्तों यह driver install होने लगेगा इस process में थोड़ा सा वक्त लग सकता है एक बार driver install हो जाने के बाद दोस्तों देखिएगा कि इसके अंदर जो drive है वो show होने लगेगा जैसे कि आप यह पर देख सकते हो driver proper install हो चुका है और यहापर हमारे सभी जो drives है वो show करने लग गया है अभी दोस्तों आप आपके हिसाब से drive को format या फिर डिलीट करके इंस्ट्रॉल कर सकते हो जो software है उसको तो अभी मैं इसको फॉपर फुली डिलीट कर दूँगा जितने भी drives उनको डिलीट करके मैं यहाँ से 200 GB का एक C drive क्रेट करूँगा और बाकी का D drive क्रेट कर दूँगा उसके बाद जो C drive है उसको format करके मैं इसके अंदर software डाल दूँगा हमने तो यहाँ पे C drive बना लिया है और यहाँ पे D drive भी बन चुका है अभी इन दोनों का एक एक करके format कर देना है format होने के बाद जो C drive है उसको select करके यहाँ पे मैंने next में दबा दिया और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा windows है अभी दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो windows जो है वो install होना शुडू हो चुका है हमारे hp के 11th generation laptop के उपर तो इसी तरह आप भी दोस्तों आपके PC के अंदर या भी laptop के अंदर इस तरीके का अगर आपको कोई भी issue आता है तो आप बेजी जग आपके PC को problem free कर सकते हैं और एक और बात यह जो मैं दोस्तों फिर से repeat कर देता हूँ यह जो driver है इसका नीचे मैंने link दे दिया है हो रहा है उसका समाधन आपने कर लिया होगा अगर आपको आज के यह वीडियो अच्छा लगते है तो जरू से एक like कर दीजा आज के इस वीडियो को share कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अगर आपका दोस्त को भी same issue आ रहा है तो help की जब के दोस्तों के इस वीडियो को share करके अगर आपको कोई भी question है आज के इस वीडियो के रिलेटर तो नीचे comment कर दीजिए हम कोशिश करेंगे आपका हरे comment का answer देने की और हमारा ये ये यूटूब चैनल है आवर टेक्नोलोजी इसको सब्सक्राइब करके ज़रो सो बलाइगान दबा दीजिए ऐसे interesting और amazing वीडियो है रोज देखने के लिए दोस्तो मैं नमस्टोब रब आभी तक आप देखे रहेते हैं आवर टेक्नोलोजी का वीडियो ये वीडियो ये भी खतम होता है मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में